उत्तर प्रदेश सरकार ने डिजिटल मीडिया नीति को मंजूरी दे दी है। इस नई नीति के अनुसार एक्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम व यूट्यूब पर सरकार की योजनाओं व उपलब्धियों से संबंधित सामग्री प्रसारित करने के लिए विज्ञापन दिए जाने की व्यवस्था बनाई गई है। वहीं भ्रामक सामग्री प्रकाशित करने पर दंड का प्राविधान है। नई सोशल मीडिया पॉलिसी का लाभ लेने के लिए भ्रामक पोस्ट डिलीट करनी शुरू कर दी है। नई पॉलिसी के अनुसार एक्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर प्रदेश सरकार की योजनाओं और उपलब्धियों पर आधारित कंटेंट, वीडियो, ट्वीट, पोस्ट और रील को प्रदर्शित किए जाने के लिए संबंधित एजेंसी और फर्म को सूचीबद्ध कर विज्ञापन निर्गत किए जाने हेतु प्रोत्साहन दिया जाएगा। चार हिस्सों में बांटा। यह पॉलिसी राज्य के उन लोगों के लिए भी होगी जो यूपी के बाहर रह रहे हैं। Dot X, Twitter, Facebook, Instagram और यूट्यूब में से प्रत्येक को सब्सक्राइबर और फॉलोअर्स के आधार पर चार हिस्सों में बांटा गया है। Social media platform X, Facebook, Instagram पर प्रचार प्रसार करने वालों के लिए भुगतान की राशि क्रमश पाँच लाख, चार लाख, तीन लाख और दो लाख प्रति महीने रखी गई है। वहीं यूट्यूब पर वीडियो, शॉर्ट्स और पॉडकास्ट के जरिए प्रचार प्रसार करने वालों को क्रमश आठ लाख, सात लाख, छह लाख और चार लाख प्रति महीने के हिसाब से दिया जाएगा। सरकार की ओर से जारी पॉलिसी के अनुसार किसी भी स्थिति में कंटेंट अभद्र, अश्लील और राष्ट्र विरोधी नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो उन सोशल मीडिया यूजर्स के खिलाफ एक्शन भी लिया जा सकता है। नई पॉलिसी के जारी होते ही सोशल मीडिया अकाउंट संचालकों ने गलत कंटेंट डिलीट करने शुरू कर दिए हैं ताकि उन्हें भी योजना का लाभ मिल सके और दंडात्मक कार्रवाई से बच सके। दोस्तों, यह जानकारी अगर आपको सही लगी तो वीडियो को शेयर और लाइक करें।